Hello everyone, welcome to only IAS. Union Public Service Commission मतलब कि UPSC ने 2021 में होने वाले सभी एग्ज़ाम्स की डेट अनाउंस कर दी है। मतलब कि उन्होंने अपना 2021 का कैलेंडर अभी हाल फिलहाल में लॉन्च कर दिया है। इससे उन एस्पिरेंट्स को काफ़ी हेल्प मिलेगा जो कि अभी तक बहुत ही हैफहजार्ड मैनर में अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे। उनको पता नहीं था कि 2021 का प्रीलिम्स कब होगा, mains कब होगा, तो उनके लिए एक बढ़िया बात है, उनको अब फिक्स डेट लाइन पता चल गई है। और डेट लाइन ऐसी है कि हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इस बार अगर 4 अक्टूबर को पेपर हो रहा है तो नेक्स्ट ईयर इससे एक मंथ पहले, मतलब कि सितंबर, इन सब में हो, ऐसा नहीं है। जो पहले की प्लान्स हमेशा से UPSC करती आई है उसी के हिसाब से इस बार भी सिविल सर्विसेज प्रिलिमिनरी एग्जाम 2021 का डेट जो है वो 27 जून 2021 रखा गया है। साथ ही साथ आपको भी पता है कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम भी इसी दिन होता है, तो इसीलिए 27 जून 2021, मतलब कि अगर आज से हम दिन काउंट करना स्टार्ट करेंगे तो हमारे पास 314 दिन आते हैं केवल, रफली 10 मंथ्स है हमारे पास। लेकिन इस बात का आपको ख्याल रहे हमेशा से, जिन जिन एस्पिरेंट्स का 2021 एक सीरियस अटेम्प्ट है उनके लिए ये 10 महीने बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें ना केवल प्रीलिम्स की तैयारी करनी है बल्कि mains की तैयारी भी करनी है। mains की तैयारी इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ क्योंकि mains का एग्ज़ाम होगा आपका सिविल सर्विस mains एग्ज़ाम, ये हो रहा है 17 सितंबर 2021। मतलब कि अगर मैं गैप की बात करूँ, प्रीलिम्स और mains के बीच का गैप जो है वो मात्र 82 डेज़ का है। अब इसमें हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हम इन 82 दिनों में सारे mains की प्रिपरेशन कर लेंगे। आपको अपने जितने भी mains ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स हैं, साथ ही साथ जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है, दोनों पर फुल कमांड रखना है। ध्यान रहे कि इस बार प्रीलिम्स एग्ज़ाम के लिए जितना आप नोट्स बना सकते हो वो ठीक है, क्योंकि प्रीलिम्स के लिए आपको रेडीमेड मटेरियल्स मिल जाते हैं, एबंडेंटली अवेलेबल है। ओनली IAS की मैगजीन भी आती है, आप उससे भी देख सकते हो, फुल्ली रिलाई कर सकते हो उस पर। लेकिन साथ ही साथ mains के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि इसके लिए नोट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कोशिश करो कि इन 10 महीनों में आप अपने mains और ऑप्शनल सब्जेक्ट दोनों के नोट्स को अच्छे तरीके से कवर कर लो, ताकि ये 82 डेज़ को आप सफिशिएंटली एनालाइज करके प्रॉपरली इन पे तैयारी कर सकोगे। ठीक है, तो एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है, एक फुल प्रूफ प्लान की ज़रूरत है आप सभी को जो भी 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहा है। आप ये समझिए कि टाइम बहुत जल्दी बीतता है, पता नहीं चलेगा 10 महीने कैसे बीत गए और तुरंत ये सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2021 वाला आपके सामने होगा। साथ ही साथ UPSC ने एक बार फिर से कंफर्म किया है कि 4 अक्टूबर की बात ही नहीं की, क्योंकि उन पे उन्हें कोई शक नहीं है कि 4 अक्टूबर को पेपर हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसीलिए उन्होंने सिविल सर्विस mains एग्जामिनेशन 2020 का जो डेट है वो 8, 9, 10, 16, 17 जनवरी 2021 को बता दिया है। ठीक है, साथ ही साथ इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का mains एग्जामिनेशन वो 28 फरवरी 2021 से स्टार्ट होगा और 10 दिन तक आगे चलता रहेगा।
तो मोटा मोटा आपके पास अब डेडलाइन सभी चीज़ों की है, कब तक आपको प्रिपेयर करना है, सिलेबस आपके हाथ में है, तो आज ही से बिल्कुल लग जाओ, क्योंकि एक बात बहुत ही साफ तौर पर आपको पता है कि जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वो ही अक्सर मंजिल तक पहुंचते हैं। तो मंजिल तक पहुंचना है अगर फाइनल लिस्ट में नाम दर्ज कराना है 2021 के फाइनल लिस्ट में, तो अभी से शुरुआत कर दो अपने कड़ी मेहनत के साथ। मेहनत हमेशा हार्ड वर्क की तरफ तो होनी चाहिए, साथ ही साथ स्मार्ट वर्क भी होनी चाहिए, क्योंकि जब टाइम आपके पास कम होता है ना तो बहुत ज़्यादा एफर्ट काम नहीं आता, लेकिन स्मार्ट वर्क हमेशा काम आता है। इसीलिए आप सभी के लिए एक मैसेज है कि आप अपनी स्ट्रैटेजी को आज से ही प्लान करना स्टार्ट कर दें, उस पर वर्क करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि आगे चल के आपको कभी भी ऐसा गिल्ट फील ना हो कि हमने शुरुआत के कुछ दिन मिस कर दिए अपने, काश वो दिन भी मिल गए होते तो हम इस एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते। ऐसी निराशा आपके सामने नहीं आनी चाहिए। तो फाइनली इस पूरे एग्ज़ाम को जमकर लगकर अपनी स्ट्रैटेजी बना के इस एग्ज़ाम के लिए भिड़ जाते हैं और 2021 में फाइनल लिस्ट में अपना नाम देखते हैं, ठीक है। फिर हम आपसे मुलाकात भी करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही था, इस लेक्चर में इतनी ही इन्फॉर्मेशन थी। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.